हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल IGNOU BABA में। I hope you are doing well. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं IGNOU के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कोर्स के बारे में, जिसका नाम है मास्टर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन। जी हाँ दोस्तों, IGNOU ने mba की डिग्री अभी हाल ही में शुरू किया है, तो मैं इस वीडियो में कम्प्लीटली स्क्रैच से स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि कैसे इसमें एडमिशन लेना है आपको, क्या एडमिशन का प्रोसेस होगा, इसके क्या बेनिफिट्स है, क्यों करें आप इस कोर्स को, क्यों परस्यू करें, और कोर्स का Eligibility क्राइटेरिया क्या होगा, कोर्स का फीस स्ट्रक्चर क्या होगा, कोर्स का ड्यूरेशन क्या होगा और कोर्स में कौन-कौन से सब्जेक्ट पढ़ोगे आप। तो दोस्तों वीडियो को कम्प्लीटली पूरा देखिएगा, मैं इसमें एक-एक चीज़ बताऊंगा आपको, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों देखते हैं कि इसके बेनिफिट्स क्या हैं। सबसे बड़ा बेनिफिट दोस्तों ये है कि ये जो कोर्स है IGNOU का mba की जो ये डिग्री ऑफर कर रहा है IGNOU, ये without entrance test है। जी हाँ दोस्तों, आपको पता होगा कि किसी भी आप प्रेस्टिजियस इंस्टीट्यूशन, किसी भी बड़े कॉलेज में आप mba की डिग्री परस्यू करोगे, mba में एडमिशन लेना चाहोगे तो आपको एक entrance test देना पड़ता है। जो भी देश में जितने भी आईआईएम हैं या फिर कोई भी टायर टू का कॉलेज है, कोई यूनिवर्सिटी है, उसमें अगर आप एडमिशन लेते हो तो आपको एक entrance test देना पड़ता है। Without entrance test आप एडमिशन नहीं ले सकते। लेकिन IGNOU का ये जो कोर्स शुरू किया गया है, mba का IGNOU द्वारा जो शुरू किया गया है, इसमें कोई भी टेस्ट नहीं देना है। आप without entrance test admission ले लोगे अगर आप Eligibility क्राइटेरिया को फॉलो करते हो। दूसरा सबसे बड़ा बेनिफिट्स दोस्तों ये है कि ये कोर्स बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल है। अफोर्डेबल इन द सेंस कि जो अगर आप ये कोर्स किसी प्राइवेट इंस्टीट्यूशन से करोगे, किसी प्राइवेट कॉलेज से करोगे, तो इस IGNOU के मुकाबले वहाँ पर आपको बहुत ही ज़्यादा फीस पे करना पड़ेगा। आप किसी भी सबसे लो निचले स्तर के किसी प्राइवेट कॉलेज से करते हो, mba की डिग्री परस्यू करते हो, तो वहाँ भी आपको सिक्स टू एट लाख के रेंज में फीस पे करनी पड़ती है टोटल कोर्स की। लेकिन IGNOU का ये कोर्स इतना अफोर्डेबल है कि इसे कोई भी परस्यू कर सकता है, कोई भी इसे आप इसे मतलब इसको पूरा कर सकता है। अभी मैं आपको बताऊंगा कि इसका फीस स्ट्रक्चर क्या होगा, तो आप जान पाएंगे कि ये कितना सस्ता है। तीसरा सबसे बड़ा बेनिफिट दोस्तों ये है कि ये फ्लेक्सिबल लर्निंग का कोर्स है। Flexible learning in the sense कि ये कोर्स ऑनलाइन मोड में रहेगा, आप इसे कहीं भी कभी भी एक्सेस कर सकते हो। दोस्तों वो लोग जो किसी प्रोफेशन में है, कोई वर्क कर रहे हैं, कोई जॉब कर रहे हैं और वो लोग mba की डिग्री परस्यू करना चाहते हैं, उनके लिए ये बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है कि वो इसे अपने प्रोफेशन के साथ कैरी कर सकते हैं, इस कोर्स को पूरा कर सकते हैं अपना जॉब करते हुए भी। तो ये बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल साबित होने वाला है उन लोगों के लिए जो ऑलरेडी जॉब में है। ती-, चौथा सबसे बड़ा बेनिफिट दोस्तों ये है कि ये जो कोर्स है वो AICTE द्वारा अप्रूव्ड है। AICTE का फुल फॉर्म है All India Council for Technical Education. बताना चाहूँगा दोस्तों कि ये जो ये बॉडी है, जो ऑर्गेनाइजेशन है ये AICTE, ये हमारे देश की एक स्टैट्यूटरी बॉडी है जो कि जितने भी देश में हमारे टेक्निकल एजुकेशन प्रोफेशनल कोर्सेस हैं उसे ये अप्रूव्ड करती है। विदाउट इसके अप्रूवल के कोई कोई कोर्स करवा रहा है, कोई कोर्स डिग्री ऑफर कर रहा है, तो वो उस कोर्स की बाहर मान्यता नहीं होगी क्योंकि ये AICTE द्वारा अप्रूव्ड नहीं है। लेकिन IGNOU का जो मास्टर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन का कोर्स है, mba का कोर्स है, वो AICTE द्वारा अप्रूव्ड है। तो आपको ये बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ये सोचने की ज़रूरत नहीं है कि बाहर इसकी मान्यता नहीं होगी। आप अगर इसके बारे में किसी से बात करोगे तो आपके फ्रेंड्स या बाहर के लोग बहुत तरह की बातें करेंगे कि अरे IGNOU से mba करके क्या करेगा, उस डिग्री की कोई वैल्यू नहीं होगी। तो बताना चाहूँगा कि दोस्तों इस डिग्री की उतनी ही वैल्यू है जितनी कि बाहर किसी दूसरे इंस्टीट्यूशन द्वारा दी गई mBA की डिग्री की वैल्यू है। तो आपको ये बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि यहाँ क्लियरली लिखा हुआ है, IGNOU के, IGNOU का जो नोटिफिकेशन आया था इस कोर्स का, उसमें क्लियरली ये मेंशन किया हुआ है कि ये जो कोर्स है वो AICTE द्वारा अप्रूव्ड है, यानी कि all India council for technical education ने इसे अप्रूव्ड कर रखा है। और नेक्स्ट बेनिफिट दोस्तों ये है कि ये बता चुका हूँ ऑनलाइन मोड में होगा, ये पैन इंडिया लेवल पे होगा, आप इंडिया में कहीं भी हो कभी भी इस प-, इसको पढ़ सकते हो। इसका जो स्टडी मॉड्यूल होगा वो बहुत ही अच्छा है, इसमें आपको ई कंटेंट मिलेगा, एक डिस्कशन फोरम मिलेगा, लाइव इंटरेक्शन होगा टीचर्स के साथ जहां आप पढ़ सकते हो, और असेसमेंट जिसमें क्विजेस और फीडबैक आप टीचर्स को दे सकते हो या टीचर आपसे कोई फीडबैक ले सकता है। तो ये बहुत ही अच्छा कोर्स होने वाला है दोस्तों। अब चलिए बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और मीडियम की। दोस्तों अगर किसी ने अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट कर रखी है, बैचलर की डिग्री, चाहे वो बीए हो या फिर, अ, बीएससी हो, साइंस से हो, आर्ट्स से हो, कॉमर्स से हो, किसी भी बैकग्राउंड से हो, बस आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट कर रखा है और ग्रेजुएशन में आपके 50% मार्क्स है, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो और इस कोर्स को परस्यू कर सकते हो। वो लोग जो रिजर्व कैटेगरी से हैं, रिजर्व कैटेगरी यानी कि एससी, ओबीसी और एसटी, यानी शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब और अदर बैकवर्ड क्लास के कोई भी स्टूडेंट है, उस कैटेगरी से बिलोंग करने वाले जो स्टूडेंट है, वो उनके ग्रेजुएशन में 45% मार्क्स भी आए हैं तो वो इस कोर्स को परस्यू कर सकते हैं। वो लोग एलिजिबल हैं इस कोर्स को फॉलो करने के लिए। और इसका जो इंटरेक्शन का मीडियम होगा, इंस्ट्रक्शन जो आपको दिए जाएंगे वो इंग्लिश में दिए जाएंगे, यानी कि ये कोर्स का मीडियम जो होगा इंग्लिश में होगा, तो ये क्लियरली यहाँ पर मेंशन है। और अब बात कर लेते हैं ड्यूरेशन और फी स्ट्रक्चर की। दोस्तों ये जो कोर्स होगा वो मिनिमम 2 साल का होगा। अगर आप, आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है तो इसमें आप 2 साल में ही कर सकते हैं। अगर आपके पास टाइम है और किसी कारणवश आप किसी एग्ज़ाम में फ़ेल हो गए, ऐसा तो नहीं होना चाहिए, लेकिन फिर भी अगर आप किसी एग्ज़ाम में फ़ेल हो गए तो आप इसे 4 साल में कैरी कर सकते हैं। बताना चाहूँगा mba के, की जो डिग्री होती है वो 2 साल की होती है, सबको पता ही है ये बात। लेकिन अगर कोई किसी कारणवश से कंप्लीट नहीं कर पाता है तो IGNOU उसको एक्स्ट्रा टाइम दे रहा है, जैसे कि यहाँ लिखा हुआ है कि मैक्सिमम वो 4 साल में कंप्लीट कर सकता है। दोस्तों इसका फीस स्ट्रक्चर देखिए कितना ईजी है, ठीक है।
फ़ीस स्ट्रक्चर इस यहाँ पर क्लियरली मेंशन किया गया है कि मात्र चौदह हज़ार देना है पर सेमेस्टर फॉर फ़र्स्ट, सेकंड और फोर्थ सेमेस्टर के लिए। यानी कि आपको टोटल जो पहला सेमेस्टर होगा, सेकंड सेमेस्टर जो होगा और फोर्थ सेमेस्टर होगा, हर सेमेस्टर के लिए चौदह चौदह हज़ार रुपये देना पड़ेगा, ठीक है। और जो लास्ट सेमेस्टर होगा उसमें आपको सोलह हज़ार रुपये फीस पे करनी पड़ेगी। यानी आप देख सकते हैं कि आप MBA की डिग्री मात्र साठ से भी, साठ हज़ार से भी कम पैसे में आप इसको कंप्लीट कर पा रहे हैं, तो ये किसी मतलब वरदान से कम नहीं है। और जो इंटरनेशनल स्टूडेंट होंगे उनके लिए थोड़ा डिफरेंट है। इंटरनेशनल स्टूडेंट यानी कि मतलब कई लोग जैसे कि जो मालदीव के हैं, जो भूटान, नेपाल, बांग्लादेश के हैं, वो लोग भी कोर्सेज करते हैं IGNOU से, तो उनके लिए यहाँ पर थोड़ा फ़ीस स्ट्रक्चर डिफरेंट है। सार्क स्टूडेंट यानी कि जो हमारा एक ऑर्गेनाइजेशन है इंडिया ने जिसे क्रिएट किया है, SAARC, South Asia, South Asian Association for Regional Cooperation, ठीक है, उसके स्टूडेंट हैं, उन कंट्रीज़ के कोई स्टूडेंट है तो उनके लिए भी यही फ़ी रहेगा जो इंडिया के लिए है। और जो अदर हैं, सार्क, नॉन सार्क हैं, उनके लिए थोड़ा डिफरेंट है, यहाँ पर डॉलर में है तो देख सकते हैं। तो दोस्तों ये तो बात हुई ड्यूरेशन और फ़ी स्ट्रक्चर की, ठीक है। अब यहाँ पर प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर कौन होगा, यहाँ पर प्रोफेसर राजीव कुमार शुक्ला जी, ठीक है, और एक दूसरे प्रोफेसर हैं, ये आपको पढ़ाएंगे। यहाँ पर इनका फ़ोन नंबर भी है, अगर आपको कोई डिटेल चाहिए कोर्स से रिलेटेड या कोई और जानकारी चाहिए, थोड़ी डिटेल जानकारी, तो आप इनको मेल भी कर सकते हैं। और आप यहाँ पर जो IGNOU का हेड ऑफिस है मैदानगढ़ी में, वहाँ भी आप जाकर कोई भी इसके बारे में जानकारी ले सकते हैं। अगर मैं कोर्सेज़ की बात करूँ तो दोस्तों हर सेमेस्टर के जितने भी कोर्सेस होंगे वो चार क्रेडिट के होंगे, यानी कि जितने भी आप सब्जेक्ट पढ़ोगे वो चार क्रेडिट के होंगे। पहला जो फर्स्ट सेमेस्टर में जो सब्जेक्ट होगा वो आपका होगा management function and organisational processes. Second आपका सब्जेक्ट होगा ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट, फिर वैसे ही अगला होगा बिजनेस एनवायरनमेंट, फिर उससे अगला accounting for managers, quantitative analysis for managerial application, marketing management, business communication, information system for manager. ये सेकेंड ईयर के कोर्स थे आपके, यहाँ से शुरुआत है इंफॉर्मेशन सिस्टम फॉर मैनेजर से सेकेंड ईयर में है। फिर मैनेजमेंट मैकेनिक्स एंड मटेरियल, ऐसे ही बहुत सारे कोर्सेस हैं। और थर्ड ईयर में सिर्फ आपका प्रोजेक्ट होगा, प्रोजेक्ट कोर्स और थोड़े छोटे और चार सब्जेक्ट होंगे वो पढ़ने होंगे, और ये सारे कोर्सेस होंगे चार क्रेडिट के। तो दे, दोस्तों देख सकते हैं ये बहुत ही ज़्यादा इंटरेक्टिव सेशन होगा आपके लिए, ये कोर्स बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगा, आप इसे इंजॉय कर सकते हैं, इसे अच्छे से कंप्लीट कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। और इस बिल्कुल ये डरने की ज़रूरत नहीं है कि इस कोर्स की कोई वैल्यू नहीं होगी, एम बी एस आपने IGNOU से कर लिया तो उसकी कोई मान्यता नहीं होगी, क्योंकि आप देख सकते हैं यूट्यूब पे भी और बहुत सारी जगह पे ये बहुत सारी बातें होगी होती है कि IGNOU की डिग्री की कोई मान्यता नहीं है। लेकिन दोस्तों मैं बताना चाहूँगा IGNOU एक सर्टिफाइड यूनिवर्सिटी है, नैक ने इसे ए प्लस प्लस का जो रेटिंग है वो दे रखा है, और ये पार्लियामेंट के एक लॉ द्वारा इस्टेब्लिश की गई यूनिवर्सिटी है, तो इसे आप कम मत समझिए। इसकी भी डिग्री की उतनी वैल्यू है जितनी बाहर के किसी दूसरे कॉलेज की, किसी दूसरे इंस्टीट्यूशन की वैल्यू है, तो आप इसे परस्यू कर सकते हैं। और सब दूसरी बात बताना चाहूँगा, अगर आपको यहाँ अप्लाई करना है तो आपको जाना पड़ेगा IGNOU admission dot Samarth dot E D U. ये जो वेबसाइट है जहाँ से आप online apply कर सकते हैं, मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा, वहाँ से जाकर आप डायरेक्ट रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है रजिस्टर्ड यूजर लॉगिन, यानी कि जिसने रजिस्ट्रेशन कर लिया है वो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करके बाकी की अपना डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकता है। लेकिन अगर कोई नया है, अभी दस तारीख, दस फरवरी लास्ट डेट है, आज हो गई है आठ तारीख, तो दो दिन बचे हैं, विदाउट लेट फीस आप यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन में देख सकते हैं बहुत सारी डिटेल है, आपको अपनी बेसिक डिटेल फिल करके यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर लेना है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको अपना डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा। डॉक्यूमेंट अपलोड करने के बाद, फीस पे करने के बाद इस कोर्स में आप इनरोल कर पाएंगे। यहाँ पर डिटेल डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है कि कैसे कैसे इसको, मतलब क्या क्या इंस्ट्रक्शन है, कैसे कैसे फॉलो करना है। वैसे मैंने वीडियो भी बना रखा है कि कैसे IGNOU का ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करें, वो भी आप देख सकते हैं। दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। Thank you.